Hey guys, welcome to my YouTube channel EduLogical, one destination for all information. तो फ्रेंड्स, आज हम स्टार्ट करने वाले हैं class 12 history का चैप्टर नंबर 4, जिस चैप्टर का नाम है thinkers, belief, building and cultural development. और इसका मेनली जो टाइम पीरियड है वो है 600 BC से लेकर 600 CE तक। जी हाँ, तो गाइस अगर आपने इससे पहले के जो चैप्टर्स की वीडियोस हैं वो नहीं देखी हैं तो नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी प्लेलिस्ट की, वहाँ से आप सारी की सारी जो वीडियोस हैं वो चेकआउट कर सकते हैं और वॉच कर सकते हैं। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, और जिन्होंने बेल आइकन नहीं दबाया है तो वो ज़रूर दबाएं ताकि उनको आने वाली जितनी भी वीडियोज़ और अपडेट्स हैं वो इस चैनल पर मिलती रहें। बिना किसी देरी के चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आपसे गुजारिश है कि आप इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि हम लेक्चर के बीच बीच में आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और इंपॉर्टेंट एरियाज़ बताते हैं जहां से ज़्यादातर जो क्वेश्चंस हैं आपके एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं। तो लेक्चर को सही से देखिएगा, क्योंकि हम एकदम सिंपलर फॉर्म में इस चैप्टर को आपको समझाने वाले हैं। और इस चैप्टर में हम एक अच्छी खासी लॉन्ग जर्नी पर जाने वाले हैं। एक लगभग हज़ार साल की हमारी जर्नी रहेगी, जिसमें हम जितने भी फिलोसोफर्स हैं और जितने भी Thinkers हैं उन सब के बारे में पढ़ेंगे। और हम ये भी देखेंगे कि किस तरीके से उनके जो आइडियाज़ हैं जो ओरली और रिटन फॉर्म में जो कंपाइल किए गए हैं और साथ साथ में जो आर्किटेक्चर की फॉर्म में, स्कल्पचर की फॉर्म में उन्हें एक्सप्रेस भी किया गया है। और हम ये भी देखेंगे कि उन फिलोसोफर्स की और Thinkers की किस हद तक जो इन्फ्लुएंस था वो उस टाइम के लोगों पर हुआ था। ठीक है, और जाहिर सी बात है इसमें हम Thinkers फिलोसफीज़ की बात कर रहे हैं, तो इस चैप्टर में एक अच्छा खासा जो पोर्शन है वो Buddhism और Jainism फिलोसफी के भी ऊपर है। तो आपका यहाँ पे Jainism और Buddhism भी कवर हो जाएगा। तो ये चैप्टर आपका काफ़ी महत्वपूर्ण है एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से, और आपके जो चैप्टर है वो भी हम यहाँ पे कंप्लीट कर देंगे। ये पार्ट 1 है, हम कोशिश करेंगे कि इसके ज़्यादातर जो हिस्से हैं इस चैप्टर में हम कंप्लीट कर दें। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो चलिए गाइस, सबसे पहले हम यहाँ पे बात कर लेते हैं चैप्टर के Sources के बारे में। तो जैसा कि आपको यहाँ पे नोट्स में भी दिख रहा है, Sources के बारे में हम बात करने जा रहे हैं। तो देखिए यहाँ पे जो Sources का इस्तेमाल किया गया है हिस्टोरियंस ने इस पूरे जो आइडियाज़ बिलीफ के एक्साइटिंग वर्ल्ड को समझने के लिए, रिकंस्ट्रक्ट करने के लिए, उसमें से है बुद्धिस्ट, जैना और ब्राह्मणिकल टेक्स्ट। और जो दूसरी चीज़ है वो है जो भी मटेरियल रिमेन्स हैं, मॉन्यूमेंट्स, इंस्क्रिप्शन और जो भी बेस्ट प्रिजर्व मॉन्यूमेंट्स और इंस्क्रिप्शन है उनके बारे में तो हम डिटेल में पढ़ेंगे ही, और बाकी जो अदर मॉन्यूमेंट्स इंस्क्रिप्शंस हैं वो भी हमारे Sources के तौर पर काम आएंगे इस चैप्टर्स में। तो सबसे पहले आप ये दोनों जो Sources हैं इनको याद कर लीजिएगा। तो हमारा जो यहाँ पे पहला टॉपिक है इस चैप्टर का, तो वो तो यहाँ पे एक है आपका सांची के बारे में, जो मैं आपको बताना चाहता हूँ, क्योंकि वो भी एक महत्वपूर्ण चीज़ है। तो सबसे पहले जब आप अपनी history की बुक में ये चैप्टर खोलेंगे एक मरतबा, तो वहाँ पे आप देखेंगे कि एक छोटा सा बॉक्स दे रखा है जहाँ पे इसकी हेडलाइन है सांची इन द नाइनटीन सेंचुरी।
तो यहाँ पर एक भोपाल की रूलर हैं जिनका नाम है शाहजहाँ बेगम, जो कि नवाब कह लें या रूलर कह रहे हैं भोपाल की, जिन्होंने 1868 से 1901 तक जो है रूल किया है भोपाल में, 1868 से 1901 तक। और एक फ़ेमस किताब है ताजुल इकबाल तारीख़ भोपाल, जिसको हम English में कहें तो अ हिस्ट्री ऑफ भोपाल, जो कि ट्रांसलेट की गई थी एच डी बास्टो के द्वारा 1876 में। इस बुक में ऐसा खास क्या है? तो इस बुक में शाहजहाँ बेगम ने जो भी बातें की हैं सांची के बारे में, जो कि एक जो कि एक बेस्ट प्रिजर्व मॉन्यूमेंट माना गया है। तो यहाँ पे देखिए इन्होंने कहा है कि ये बहुत वंडरफुल एंशिएंट बिल्डिंग है in the state of Bhopal. देखिए गाइस, मैं आपको बता दूं कि ये जो सांची स्तूपा है ये मध्य प्रदेश में स्थित है और पहले इसे पूरा जो है मध्य प्रदेश को भोपाल ही कहा जाता था। तो ये सांची में इन्होंने कहा कि ये मोस्ट वंडरफुल एंशिएंट बिल्डिंग है in the state of Bhopal और ये सांची कनाखेड़ा एक स्मॉल विलेज है, वहाँ पर ये स्थित है। भोपाल से 20 मील की दूरी पर है ये, नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में, जो कि जो यहाँ की क्वीन थी, जो शाहजहाँ बेगम थी, नवाब थी, वो इसको फ्रिक्वेंटली विजिट करती रहती थी और इसको इन्होंने खुद जाकर भी इंस्पेक्शन काफ़ी बार किया। इसके जो स्टोन स्कल्पचर हैं, इसके जो स्टैचूज़ हैं बुद्धा के, और जो भी इनके एंशिएंट गेटवे हैं, उन सबको खुद जाके देखा है। और जो भी यहाँ पे बचे कुछ आसपास के जितने भी मटेरियल हैं उन सबको इन्होंने ऐसा कहा है अपनी स्टेटमेंट में इस बुक में कि वो सब यूरोपियन जेंटलमैन बहुत गहराई से उन सारी चीज़ों को पढ़ते थे। आपने अलेक्जेंडर कनिंघम का नाम तो सुना होगा, तो उनके बारे में इन्होंने कहा है कि वो जो है यहाँ पे काफ़ी हफ्तों तक रहे थे इसके आसपास और इन्होंने इसके आसपास की जो भी चीज़ें हैं उसको बहुत केयरफुली एग्जामिन किया था। और इन्होंने इस प्लेस का पूरा ड्राइंग भी बनाया था अलेक्जेंडर कनिंघम ने, और जो भी इंस्क्रिप्शन है उसको बहुत अच्छी तरीके से डेसिफर्ड भी किया और जो डोम्स वगैरह है उसको भी बहुत अच्छी तरीके से एग्जामिन किया है। तो यहाँ पे इनको कहने का मतलब ये है कि जो भी इसमें इन्होंने काम किया वो English मैन ने और यूरोपियंस ने बहुत बारीकी से काम किया। तो यहाँ पे ये दिखाना ये चाहते हैं कि नाइनटीन सेंचुरी में जो सांची स्तूपा था उसके किस तरीके से उसको प्रिजर्व किया गया और किस तरीके से उस पर जो काम है वो चल रहा था, वो यहाँ पर आपको एक ग्लिम्स दिखाया गया है। अब यहाँ पर ये इसलिए बताया गया आपको ताकि आप जो है जान सकें कि किस तरीके से जो हिस्टोरियंस हैं वो जो है रिकन्स्ट्रक्ट करते हैं और जो सांची स्तूपा है उसके बारे में भी आप थोड़ा बहुत जान सकें। मुझे उम्मीद है कि आप सबको पहले से इसके बारे में थोड़ा बहुत पता होगा क्योंकि न्यूज़ वगैरह में आता रहता है। और अब तो ये आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के अंडर में एक बेस्ट प्रिजर्व मॉन्यूमेंट भी है प्रेजेंटली, और पहले भी था। और इसी के साथ साथ यहाँ पर आप ये भी जानेंगे कि ये एक बुद्धा Buddhism का एक बहुत इंपॉर्टेंट सेंटर भी है। और जो नाइनटीन सेंचुरी के यूरोपियंस थे वो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड थे इस साइट में जो कि स्तूपा में स्थित है, सांची स्तूपा। इनफैक्ट जो फ्रेंच थे पार्टिकुलरली, उन्होंने जो उस टाइम की नवाब थी भोपाल की, जिनका नाम था शाहजहाँ बेगम, उनकी परमिशन भी ली थी। उनसे परमिशन मांगी थी कि क्या हम ये जो एंशिएंट गेटवे है या जो ईस्टर्न गेटवे है, क्या हम इसको अपने म्यूज़ियम में ले जा सकते हैं। और यहाँ तक कि जो बाकी English मैन थे, बाकी अंग्रेज़ थे, उन्होंने भी उस टाइम पे जो है इसकी डिमांड की थी।
लेकिन फॉर्चुनेटली फ्रेंच को और English को जो है यहाँ पर, अ, जो केयरफुली एक प्लास्टर कास्ट कॉपी प्रिपेयर की गई थी उसी गेटवे की, बदले में वो दे दी गई और जो ओरिजिनल है वो अभी भी हमारे पास भोपाल स्टेट में स्थित है, यानी आपका मध्य प्रदेश में अभी भी मौजूद है। तो देखिए यहाँ पर जो भोपाल के रूलर्स हैं इस साइट को या इस मॉन्यूमेंट को प्रिजर्व करने में उनका भी बहुत बड़ा रोल है। शाहजहाँ बेगम और उनके जो सक्सेसर थीं सुल्तान जहाँ बेगम, इन्होंने मनी प्रोवाइड करी है ताकि इस एंशिएंट साइट को प्रिजर्व किया जा सके। और उस टाइम पे जो जॉन मार्शल थे, जो कि काफ़ी फेमस हिस्टोरियन या आर्कोलॉजिस्ट थे, उन्होंने पूरे इसमें इन्वेस्टिगेशन करने के लिए एक इंपॉर्टेंट वॉल्यूम डेडिकेट की है सुल्तान जहाँ को, पूरा सांची के ऊपर। और सुल्तान जहाँ ने उस टाइम पे जो पूरा म्यूज़ियम था जो इसके आसपास बनाया गया था इन्फॉर्मेशन इकट्ठा करने के लिए, उसको पूरा फंड किया, गेस्ट हाउस वगैरह को फंड किया जहाँ पर जॉन मार्शल रहे थे, उन्होंने वहीं रहकर ये पूरा वॉल्यूम उसके ऊपर लिखा था। और इन्होंने जो जो वॉल्यूम जो पब्लिकेशन हुई है उसका खर्चा भी इन्होंने फंड किया था। तो अगर हम बात करें जो अभी हमारे सामने जो कॉम्प्लेक्स पूरा अभी तक सर्वाइव कर रहा है बिल्कुल बेस्ट प्रिजर्व तरीके से, तो हम कह सकते हैं कि ये बहुत वाइज डिसीज़न है और एक हमारा गुड लक है कि हम जो है बड़े-बड़े जो उस टाइम पे ब्रिटिशर्स थे, जो ये जिनकी पूरी आंखें इसी पे लगी हुई थी कि कैसे हम इसको अपने म्यूज़ियम में ले जाएं, कैसे इसके पार्ट्स हम ले जाएं यहाँ से, उनसे हम बचे हैं। और भी कैसे जैसे हम मान सकते हैं रेलवे कॉन्ट्रैक्टर, बिल्डर्स, इन सब की जो है इन सब से हमने इस मॉन्यूमेंट को बचाया है ब्रिटिशर्स, इवन ब्रिटिशर्स के भी टाइम पर। तो हम ये कह सकते हैं कि ये one of the most important Buddhist centre है और इसकी जो डिस्कवरी है उसने जो अर्ली Buddhism की हमारी अंडरस्टैंडिंग है उसको पूरी तरीके से बदल दिया है, क्योंकि इसमें बहुत सारे हमें एविडेंसेस और जो इसके रूइंस मिले हैं उससे बहुत सारी इन्फॉर्मेशन भी हमें मिली है। और हम कह सकते हैं कि आज के समय ये जो एक तरीके से एक सक्सेसफुल रिस्टोरेशन का और जो एक आर्कोलॉजिकल की आर्कोलॉजिकल साइट है उसकी एक टेस्टोमोनी है by the archaeological survey of India. लेकिन गाइज हम यहाँ पे एक सवाल पूछ सकते हैं अपने आप से, या आप लोग अपने आप से सवाल पूछेंगे कि ये जो मॉन्यूमेंट है इसका सिग्निफिकेंस क्या है, इसको बनाया क्यों गया था, इसमें क्या कंटेन है, क्या इसमें सारी चीज़ें हैं, ऐसा क्या खास है इसमें, और जो स्टोन रेलिंग है ये क्यों बनाई गई है, ये पूरा जो कॉम्प्लेक्स है आसपास का इसको क्यों बनाया गया, इसके कंस्ट्रक्शन के लिए पैसे क्यों दिए गए, इसको डिस्कवर ही क्यों किया गया। तो इन सारे जो क्वेश्चंस के जवाब हैं वो एक फैसिनेटिंग स्टोरी में इस चैप्टर में आपको मिलने वाले हैं, जो कि हम रिकवर करेंगे सांची से ही, जिसमें हम सारी की सारी टेक्स्ट हैं, स्कल्पचर हैं, आर्किटेक्चर हैं, इंस्क्रिप्शन हैं, इन सारी की सारी इन्फॉर्मेशन को कंपाइल करके हम आपको पूरा आंसर बताने वाले हैं। तो ये चैप्टर बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है, मज़ेदार होने वाला है, तो आप एकदम लास्ट तक ज़रूर बने रहिएगा। और बीच-बीच में जैसे मैंने आपको बताया कि मैं इंपॉर्टेंट चीज़ें भी आपको कुछ बताते रहूँगा। तो सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं इस चैप्टर की अर्ली बुद्धिस्ट ट्रेडिशन को और उसके बैकग्राउंड को एक्सप्लोर करते हुए। तो सबसे पहले हम यहाँ पे बात करें तो ये हमारा पहला टॉपिक जो है स्टार्ट हो गया है गाइस, आप यहाँ पे जैसे देख सकते हैं ये वाला टॉपिक।
सो गाइज यहाँ पे जो मिड फर्स्ट millennium BC है उसको हम एक तरीके से एक टर्निंग पॉइंट मानते हैं world history का, क्योंकि इसमें बहुत बड़े बड़े Thinkers का इमरजेंस हुआ, उभर के आए वो सामने, जैसे कि ज़ारातुस्त्रा जो कि ईरान के हैं, कोंग जी जो कि चाइना के हैं, सोक्रेट, प्लेटो, एरिस्टोटल सब जानते हैं ग्रीस के हैं, Mahavira और गौतम बुद्ध और भी बहुत बड़े बड़े जो Thinkers हैं वो उभर के आए इंडिया में। तो ये सारे के सारे जो Thinkers हैं इनका इमरजेंस हुआ इस टाइम पे, और इन सब ने जो जितनी भी मिस्ट्रीज़ हैं उस टाइम की और जो भी ह्यूमन बीइंग और कॉस्मिक ऑर्डर का रिलेशनशिप है उसको समझने की कोशिश की है अपने अपनी लेवल पर। और ये वही टाइम था जब नए नए किंगडम्स और सिटीज़ जो हैं डेवलप हो रही थी और सोशल इकोनॉमिक जो लाइफ था वो एकदम तरीके से अलग अलग तरीक़ों में चेंज हो रहा था। तो इन जो Thinkers थे उस टाइम पे इन्होंने उन सारी डेवलपमेंट को भी समझने की कोशिश की है। इसके बाद इसी बीच में एक ट्रेडिशन भी उभर के आया। वो ट्रेडिशन हम कह सकते हैं एक तरीके से द Sacrificial Tradition. नाम से क्लियर है, कुर्बानी के बारे में कुछ बात की जा रही है, सेक्रीफाइस के बारे में बात की जा रही है। तो इससे पहले एक प्री एग्जिस्टिंग ट्रेडिशन था इस समय से पहले, Buddhism से थोड़ा हल्का सा थोड़ा पहले, जिसमें एक रिलीजियस बिलीफ आप कह सकते हैं या कोई प्रैक्टिस कह सकते हैं जो अर्ली वैदिक ट्रेडिशन के बीच में मानी जाती थी, जिसको ऋग्वेद से लिया गया है, यानी ऋग्वेद से उसको समझा जा सकता है। ऋग्वेद जिसको कंपाइल किया गया था 1500 से 1000 बीसी के बीच में। ऋग्वेद में कई सारे हिम्न हैं। हिम्न का मतलब जो लाइनें वगैरह होती हैं ना, जिसको चैंट किया जाता है, तो वो सारी हिम्न हैं जो कि अलग अलग ईश्वर के या डीटीज़ के प्रेज में लिखी हुई हैं, जैसे कि अग्नि, इंद्रा, सोम, इन सब के। और इनमें से कई सारी जो हिम्न है वो चैंट की जाती थी जब भी कोई कुर्बानी या सेक्रीफाइस परफॉर्म किया जाता था। और जहाँ पर जो लोग थे वो प्रे करते थे कैटल के लिए, सन्स के लिए, बेटों के लिए, अच्छी स्वस्थ के लिए यानी गुड हेल्थ के लिए और लॉन्ग लाइफ के लिए और बाकी वगैरह। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये ऋग्वेद से जो कुर्बानी का जो ट्रेडिशन है यहाँ पे ये लिया गया है। एट फर्स्ट अगर हम देखें तो सेक्रीफाइसेस जो थी वो कलेक्टिवली 100 बीसी से 500 बीसी के बाद से ही हमें देखने को मिली है, ऐसा हिस्टोरियंस का कहना है। कुछ जो थी कुर्बानियाँ वो सब ज़्यादातर जो हेड होते थे हाउस होल्ड के वही करते थे डोमेस्टिक यूनिट पर, और इसको बहुत बड़े लेवल पर जो थे वो राजा सूया या अश्वमेधा जो कि एक चीफ या आप कह सकते हैं या किंग कह सकते हैं, वो बड़े लेवल पर करते थे। और वो जो है ब्राह्मण्स उस टाइम के जो प्रीस्ट होते थे वही रिचुअल्स वगैरह करते थे, उन्हीं के ऊपर जो है डिपेंडेंट होकर ये बड़े लेवल पर ये सेक्रीफाइसेस करवाते थे। अब यहाँ पर कुछ नए क्वेश्चंस भी उभर के आते हैं उसी टाइम के बीच में, उसी early period के बीच में, क्योंकि इसमें कई सारे आइडियाज़ थे जो थे वो उप-, उपनिषद से भी हमें मिले थे। उपनिषद जो कि सिक्स सेंचुरी के बाद से ही हमें देखने को मिला है इसका एविडेंसेस, वो ये शो करता है कि जो पीपल थे उस टाइम के, जो लोग थे वो काफ़ी क्यूरियस हो रहे थे उपनिषद आने के बाद अपनी जो है जीवन का असली मीनिंग समझने के लिए, और लाइफ के बाद वो सॉरी डेथ के बाद जो पॉसिबिलिटीज़ है लाइफ की उसके बारे में जानने के लिए, पुनर्जन्म के कॉन्सेप्ट के बारे में जानने के लिए। और कई लोग के मन में ये भी सवाल आ रहा था कि क्या जो पुनर्जन्म है वो हमारे पास्ट एक्शन, जो हमारे पिछले किए गए भूतकाल में जो कर्म है उसके ऊपर डिपेंड करता है। तो इस तरीके के जो इश्यूज़ थे वो बहुत हॉटली डिबेट किए जाते थे, क्योंकि जाहिर सी बात है वो आइडियाज़ आएंगे तो उसे डिबेट भी किया जाएगा उस टाइम पे। ये भी यहाँ पे दिया रखा है। और Thinkers जो थे वो काफ़ी कंसर्न थे इस चीज़ को लेकर, जो भी अल्टीमेट रियलिटी है इन सारे चीज़ों के लेकर वो काफ़ी कंसर्न थे। बाकी बात करें वैदिक ट्रेडिशन के बाहर से, तो इसमें बहुत सारी और भी अलग अलग जो आइडियाज़ आए हैं उनको भी अल्टीमेट रियलिटी को समझने की कोशिश की है सारे के सारे फिलोसोफर्स और Thinkers ने। और लोगों ने अपने अपने लेवल पर भी जो Sacrificial Tradition, जो कि मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले बताया, कुर्बानी का जो ट्रेडिशन था, उसको लेकर भी लोगों ने अपना अपना जो सिग्निफिकेंस है उसको बताना शुरू किया, अपने अपने हिसाब से उसको स्पेकुलेट करना शुरू कर दिया। देखिए जो सेक्रीफाइजर अभी हमने पढ़ा, फिर उसके बाद हमने उपनिषद के आइडियाज़ पढ़े, तो इन सबको पढ़ने का मतलब ये है कि देखिए मैंने आपको अभी समझाया कि ये नए नए आइडियाज़ उभर के आ रहे हैं। कोई आइडिया या कोई रिलीजियस बिलीफ या कोई प्रैक्टिस उपनिषद से आ रही है, या कोई प्रैक्टिस या कोई रिलीजियस बिलीफ या कोई आइडिया जो है ऋग्वेद से आ रहा है। तो इस तरीके के आप यहाँ पे देख सकते हैं। उसी बीच में गाइज यहाँ पर कई सारे Debates और डिस्कशंस भी देखने को मिले हैं। यहाँ पर गाइज हमें कई सारे जो लाइवली डिस्कशंस और Debates हैं वो बुद्धिस्ट टेक्स्ट से भी देखने को मिले हैं। बुद्धिस्ट टेक्स्ट में ऐसा मेंशन किया गया है कि एज मेनी एज 64 सेक्ट या आप कह लें स्कूल ऑफ थॉट्स मेंशन किया गया है। जो टीचर्स होते थे उस टाइम पर वो एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल करते थे, एक दूसरे को जो है कन्विंस करते थे, चाहे वो कोई भी हो, अपने आइडियाज़ को, अपने फ़िलासफ़ी को वैलिडेट करने के लिए, उनको समझाने के लिए, और जो भी कुछ वो जिस तरीके से वर्ल्ड को जिस नज़रिए से समझते थे उसी नज़रिए से लोगों को भी बताना चाहते थे। जो Debates वगैरह होती थी वो जो है एक Kutagarashala करके, जिसे लिटरली जिसका मीनिंग है a hut with a pointed roof, यानी एक तरीके से एक झोपड़पट्टी होती थी जिसमें एक पॉइंटेड ऊपर होता है, जैसे कि आप पिक्चर में भी अभी देख सकते हैं, आपके स्क्रीन पर आ रही है। तो इस तरीके जो एरियाज होते थे वहाँ पर जो है Debates होल्ड कराई जाती थी, वहाँ पर होती थी। और इसी के साथ साथ अगर कोई फिलोसोफर अपने राइवल को, अपने दुश्मन को या अपने अपोजिट या कॉन्ट्रास्ट आइडिया वाले को अगर वो कन्विंस करने में सक्सेसफुल हो जाता था तो उसका जो सपोर्ट है वो बढ़ जाता था, और जो राइवल में उसका होता था, यानी जो भी उसके सामने होता था उसके अगेंस्ट में, वो उसका डिसिपल या डिवोटी एक तरीके से उसका मानने वाला बन जाता था। तो हम कह सकते हैं कि इस हिसाब से अगर देखें तो 64 अगर सेक्ट होते थे तो किसी भी पार्टिकुलर सेक्ट का जो ग्रोथ है वो कभी टाइम ओवर टाइम कभी कम भी हो सकता था और अचानक से बढ़ भी सकता था, क्योंकि इस हिसाब से अगर देखें हम तो। और इसमें से कई सारे जो टीचर्स थे जिसमें Mahavira, बुद्धा हैं, इन सब ने जो है वेदास की जो उस टाइम पे अथॉरिटी थी उसको भी क्वेश्चन किया, ये सब आप जानते हैं भली भांति। और इन्होंने जो है इंडिविजुअल एजेंसी के ऊपर ज़्यादा एम्फोसाइज किया। इन्होंने कहा कि मेन और वुमेन जो है वो मोक्ष या हम कह सकते हैं मुक्ति या जो लिबरेशन है वो अचीव कर सकते हैं, अटेन कर सकते हैं अगर वो जो दुनियावी चीज़ें हैं, जितने भी वर्ल्डली एग्जिस्टेंस हैं, उन सबसे एकदम दूर रहें या उनसे उनसे ज़्यादा जो है प्रेम ना करें दुनियावी चीज़ों से, वर्ल्डली एग्जिस्टेंस से। और जो कि पूरी तरीके से कॉन्ट्रास्ट था, बिल्कुल अगेंस्ट था ब्राह्मणिकल जो पोजीशन अपनी रखते थे इस आइडिया के ऊपर, उससे बिल्कुल अगे वो उससे बिल्कुल विपरीत था। और अगर हम देखें जो इंडिविजुअल एग्जिस्टेंस कही गई है, जो कि डिटरमाइन की जाती थी बर्थ के बेसिस पे, कोई स्पेसिफिक कास्ट या जेंडर के बेसिस पे, वो जो बुद्धा और Mahavira की जो फिलोसफी थी उससे काफ़ी अलग था। अब गाइज अगर हम बात करें फाइनली जो बेसिक फ़िलासफ़ी है, या मैं कहूँ बेसिक आइडिया है Jaina Philosophy का या Jainism का, तो ये जो Jainism का जो बेसिक फ़िलासफ़ी है वो ऑलरेडी एग्जिस्टेंस में था नॉर्थ इंडिया में सिक्स सेंचुरी बीसी के आसपास, even before the birth of Vardhaman, जिन्हें हम महावीर भी कहते हैं या वर्धमान Mahavira भी कहते हैं। तो इनके आने से पहले ही नॉर्थ इंडिया में इसकी जो कुछ बेसिक आइडियाज़ थे वो पहले से ही प्रिवेल कर रहे थे। और जैन ट्रेडिशन के अनुसार जो Mahavira हैं उनके अलावा 23 और भी टीचर्स माने जाते हैं, जिन्हें हम तीर्थंकर भी कहते हैं। ये तीर्थंकर का मतलब होता है कि लिटरली जो लोगों को, मैन और वुमेन को गाइड करते थे। तो गाइज यहाँ पर जो मोस्ट इंपॉर्टेंट आइडिया है Jainism का वो ये है कि जो पूरा वर्ल्ड है, जो पूरी दुनिया है, पूरा संसार है, वो एनिमेटेड है। वो मतलब उसमें कोई रियलिटी नहीं है, बिल्कुल एनिमेशन की तरह है। यहाँ तक कि स्टोन्स यानी पत्थर वगैरह, रॉक्स वगैरह, वाटर, इन सब के पास लाइफ है। और ये बात करता है कि लिविंग बींग्स हो, स्पेशली ह्यूमंस, एनिमल्स, प्लांट्स और यहाँ तक कि इंसेक्ट वगैरह, इन सबको कोई भी इंजरी नहीं करनी चाहिए, इन सबको कोई भी नुकसान नहीं पहुँचाना चाहिए। ये एक तरीके से हम कह सकते हैं ये सेंट्रल आइडिया, ये सेंट्रल है Jaina Philosophy का। इनफैक्ट जो प्रिंसिपल है अहिंसा का, वो बहुत ज़्यादा एम्फोसाइज किया जाता है Jainism के अंदर। तो अगर कोई भी इंसान सबसे पहले Jainism की तरफ पढ़ेगा या उसको समझेगा तो वो सबसे पहले उसे यही देखेगा, प्रिंसिपल ऑफ अहिंसा। ठीक है गाइस, तो अकॉर्डिंग टू जैना टीचिंग्स जो साइकिल है बर्थ और रीबर्थ की, वो आपके कर्म के अकॉर्डिंग होता है। ठीक है, आपके कर्म के अकॉर्डिंग। जैसे जो एसिटिज्म होता है, पेनेंस जिसे हम तपस्या वगैरह भी कहते हैं, वैराग्य वगैरह भी कहते हैं, ये ज़रूरी होता है किसी भी बंदे को। अगर कोई भी इंसान साइकिल ऑफ कर्म से फ्री होना चाहता है तो उसके लिए वैराग्य तपस्या ज़रूरी है। ये जो है सिर्फ और सिर्फ वर्ल्ड को यानी दुनिया को त्याग के ही हो सकता है। देयरफॉर जो मोनेस्टिक एग्जिस्टेंस है वो नेसेसरी कंडीशन है आपकी मुक्ति के लिए, साल्वेशन के लिए। जैना मोंक्स और नन्स की बात करें तो ये लोग जब जो है आपको पता होगा, मोंक्स और नन्स वो होते हैं जो एक तरीके से मोनेस्टिक बन जाते हैं, मोनेस्ट होते हैं। और इन्होंने फाइव वॉज लिए थे, या मैं कहूँ कि पांच जो अहद होते हैं या पांच कोई चीज़ बनने से पहले कंडीशन होती है, फुलफिल करनी होती है मोंक्स या नन्स बनने के लिए, वो पांच कुछ इस तरीके से, जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। मैं यहाँ पे इसको हाईलाइट भी कर देता हूँ।
तो वो पांच इस तरीके से थे। पहला जो पॉइंट था वो था टू एब्सटेन फ्रॉम किलिंग, ठीक है, और सेकंड जो था वो था टू एब्सटेन फ्रॉम स्टीलिंग, और थर्ड जो था वो था टू एब्सटेन फ्रॉम लाइंग, झूठ बोलने से, और जो फोर्थ था वो था टू ऑब्जर्व कैलिबेसी। कैलिबेसी का मतलब होता है अविवाहित जीवन, जो एक तरीके से जो इसमें मैरिज और इसके रिलेटेड चीज़ें नहीं की जाती हैं। और जो लास्ट है वो था to abstain from possessing property, कोई भी प्रॉपर्टी पॉजेस ना करना। तो इस तरीके से जो फाइव वॉज हैं ये ली जाती थी Jainism और मॉन्क्स के द्वारा, मतलब जैना मॉन्क्स और नन्स के द्वारा। नन्स आपकी फीमेल होती हैं, मॉन्क्स आपके जनरली मेल होते हैं। ठीक है गाइस, अगर हम बात करें यहाँ पर Jainism की एक्सपेंशन को लेके या Jainism किस तरीके से फैला, तो देखिए ग्रेजुअली धीरे धीरे Jainism जो है इंडिया के कई पार्ट्स में फैलना शुरू हुआ। बुद्धिस्ट की तरह ही जो जैना स्कॉलर्स थे उन्होंने काफ़ी अच्छे लेवल पर जो लिटरेचर है अलग अलग लैंग्वेज में प्रोड्यूस की, प्राकृतिक लैंग्वेज में, संस्कृत लैंग्वेज में, तमिल लैंग्वेज में, और पूरी कई सेंचुरीज तक जो इनकी जो टेक्स्ट की मैन्युस्क्रिप्ट थी वो भी बहुत केयरफुली प्रिजर्व की गई। उन लाइब्रेरीज़ में ज़्यादातर जो लाइब्रेरीज़ होती थी वो टेम्पल्स के साथ ही अटैच होती थी। उन सारी लाइब्रेरीज़ में इनके जो टेक्स्ट के मैन्युस्क्रिप्ट हैं वो आज भी प्रिजर्व किए रखे हुए हैं। जो some of the earliest stone sculpture हैं जो कि इस रिलीजियस ट्रेडिशन से एसोसिएटेड हैं, वो जितने भी तीर्थंकर थे उनके डिवोटीज़ ने प्रोड्यूस किए हैं, ठीक है, और ये सब के सब जो है रिकवर किए गए हैं अलग अलग साइड से थ्रू आउट द सब कॉन्टिनेंट। अब यहाँ पे गाइस आपने पूरा जो है बेसिक फिलोसफी जान ली है और Jainism किस तरीके से जो फैला इसके मैंने पॉइंट वाइज आपको यहाँ पर बता रखे हैं और समझाया भी अभी थोड़ी देर पहले, ये भी आपने जान लिया है। अब यहाँ पर आपसे एक सवाल आपके माइंड में हो सकता है कि क्या जो अहिंसा का प्रिंसिपल है वो आज भी ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में रेलेवेंट है? ये आप एक बार अपना थोड़ा सेल्फ जो है क्वेश्चन करिएगा अपने आप से। बहरहाल ये हमने कॉन्सेप्ट जो है इसका समझ लिया है। चलिए आगे बढ़ते हैं अब हम बुद्धा की तरफ। तो गाइस अगर हम यहाँ पे बात करें बुद्धा के बारे में या गौतम बुद्ध के बारे में, तो ये one of the most influential teacher माने जाते हैं अपने टाइम के, और इनको गौतम बुद्ध भी कहा जाता है। और ओवर द सेंचुरीज इनके जो मैसेज थे वो पूरे सब कॉन्टिनेंट और उसके बियॉन्ड भी फैलना शुरू हो गए। हम कह सकते हैं सेंट्रल एशिया से चाइना तक, फिर कोरिया से जापान और श्रीलंका तक, और भी बा, बाकी जैसे म्यांमार, थाईलैंड, इंडोनेशिया, इन सारी कंट्रीज़ में भी इनके जो आइडियाज़ हैं, फिलोसॉफीज़ हैं, वो फैलना शुरू हुई। तो गाइज़ अब यहाँ पे सवाल ये उठता है कि हम जो भी बुद्धास के टीचिंग्स हैं उन सब के बारे में किस तरीके से जानते हैं, वो ओरिजिन कहाँ से हुए, हम सब लोगों को पता कैसे चला। तो देखिए ये सब जो इन्फॉर्मेशन है जो हिस्टोरियंस को पता चली है वो उन्होंने केयरफुली एडिट किया है, ट्रांसलेट किया है, एनालाइज किया है बुद्धिस्ट के टेक्स्ट को।
वो बुद्धिस्ट के टेक्स्ट जो कि पहले जो है काफ़ी एडिट करके उसे अच्छे खासे ट्रांसलेट करके एनालाइज करके जो पहले मेंशन किए गए थे उनमें से ये जो है इन्फॉर्मेशन निकाली गई है। और हिस्टोरियंस ने इसके साथ साथ जो है बुद्धा की लाइफ से जो जिसे हम हैगियोग्राफीज़ भी कहते हैं। अब आप बोलेंगे कि हमने बायोग्राफी सुना था, ऑटोबायोग्राफी सुना था, ये हैगियोग्राफी क्या होता है? H A G I O, hagiography. तो देखिए हैगियोग्राफी होती है एक बायोग्राफी ही होती है, लेकिन ये होती है बायोग्राफी किसी सेंट की या किसी रिलीजियस लीडर की। और ये जो हैगियोग्राफी होती है ये ज़्यादातर उस सेंट की या उस रिलीजियस लीडर के अचीवमेंट्स के बारे में ही बताया जाता है, इसमें उसकी प्रेस किया जाता है। और हो सकता है ये लिटरली हर बार एक्यूरेट ना हो, लेकिन ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है जो हमें काफ़ी सारी चीज़ें बताती हैं, उनके Beliefs के बारे में बताती है, उनके फॉलोअर्स के बारे में बताती हैं, उसके ट्रेडिशन के बारे में भी हमें इन्फॉर्मेशन काफ़ी सारी चीज़ें देती हैं। और इसमें से जो कई सारी चीज़ें थी वो एटलीस्ट जब बुद्धा का जब टाइम हो गया था, जब उनके डेथ हो गई थी, उसके एक सेंचुरी के बाद ही ये सारी चीज़ें लिखी गई थी और इस ग्रेट टीचर की मेमोरीज़ को प्रिजर्व करने के लिए। इस ट्रेडिशन के अकॉर्डिंग सिद्धार्थ इनका रियल नेम था और बुद्धा इन्हें नाम से ही पुकारा जाता है। ये चीफ थे, एक कोई कबीला था, उसके चीफ के सन थे। उस कबीले का नाम था साक्या क्लैन या साक्या कबीला। तो इनका जो ज़्यादातर शुरुआत का टाइम बीता वो पैलेस के अंदर ही बीता और इनको जो है ऐसा माना जाता था कि इनको जो इस दुनिया की हार्श रियलिटी है उन सबसे दूर रखना है, बुरी चीज़ों से या दुख वाली चीज़ों से दूर रखना है। एक दिन क्या हुआ, इन्होंने अपने जो चैरियोटर थे इनके पैलेस में रहते थे उनको परसुएट किया, उनको मनाया कि वो उन्हें सिटी में ले चलें। और ये हम कह सकते हैं उनकी फ़र्स्ट जर्नी रही होगी इस पूरे वर्ल्ड में। और इसमें उन्होंने कई सारी ट्रॉमेटिक चीज़ें देखी। वो जब बाहर गए तो उन्होंने कई सारी ऐसी चीज़ें देखी जो दुख भरी चीज़ें थी। जब उन्होंने एक बूढ़े आदमी को देखा, फिर उस उन्होंने एक सिक मैन यानी एक बीमार आदमी को देखा, फिर एक डेड बॉडी देखी, कॉप्स देखा। तो उस टाइम पे इन्होंने फील किया कि ये जो पूरा ह्यूमन बॉडी है इसका डिके होना, इसका डिस्ट्रक्ट होना इनएविटेबल है, यानी इसको रोका नहीं जा सकता, डेथ को रोका नहीं जा सकता, ह्यूमन बॉडी की डिस्ट्रक्शन को रोका नहीं जा सकता। और इन्होंने फिर उसके बाद एक होमलेस मेंडिकेट को भी देखा और ये सारी चीज़ें जो है ओल्ड एज, डिसीज़, डेथ और ये सारी चीज़ें इन्होंने देखी और पीस वगैरह भी इन्होंने मतलब कुल मिला के पूरा एनालाइज किया जब ये बाहर निकले तो। और सिद्धार्था ने फिर डिसाइड किया कि वो जो है इसी पाथ को अपनाएंगे और इसके बाद उन्होंने पैलेस को छोड़ दिया और वो रियल ट्रुथ को सर्च करने निकल पड़े। सिद्धार्था ने काफ़ी सारे जो पाथ हैं, अलग-अलग रास्ते हैं खोजे, यहाँ तक कि उन्होंने बॉडीली मॉडिफिकेशन भी की, जिससे एक तरीके से ऐसा माना जाता है हिस्टोरियंस के अकॉर्डिंग जो कि वो नियरली डेथ तक पहुँच गए थे बॉडीली मॉडिफिकेशन की वजह से।
और इन्होंने इन सारे मेथड्स को फिर जो छोड़ दिया। फिर उन्होंने फिर मेडिटेशन किया काफ़ी दिनों तक और फाइनली उन्होंने इनलाइटमेंट हासिल कर ली, उन्होंने ज्ञान की प्राप्ति कर ली। इसके बाद उन्हें जो है बुद्धा के नाम से जाने जाने लगा और इसके आगे उनके जो रेस्ट ऑफ लाइफ है उन्होंने धम्मा और या मैं कहूँ पाथ ऑफ राइटियस लिविंग, इसके बारे में लोगों को टीच किया। तो गाइस अब आप सोचेंगे क्या क्या टीचिंग्स थी बुद्धा की। तो देखिए यहाँ पे जो बुद्धास की टीचिंग्स थी वो रिकंस्ट्रक्ट की गई हैं स्टोरीज से। जो स्टोरीज़ हमें मेनली सुत्ता पिटाका में मिलता है, ये एक one of the important source है। ये जो है सुत्ता पिटाका के बारे में हम पिछले चैप्टर से ही पढ़ते आ रहे होंगे, आपने काफ़ी बार इसका नाम जो है सुन लिया होगा, आपको याद भी हो गया होगा और अगर क्वेश्चन में पूछा भी जाएगा इसका नाम तो आप तुरंत बता भी देंगे। तो देखिए इनमें से हालांकि कई सारी स्टोरीज़ हैं जो इनकी मिराकुलस जादूगर वाली जो पावर्स हैं उनको दिखाती हैं और बाकी जो स्टोरीज़ हैं वो जो है वो दिखाती हैं कि किस तरीके से बुद्धा जो है अपनी रीजनिंग के हिसाब से लोगों को परसुएट करते थे, रादर देन कि सुपर नेचुरल पावर को डिस्प्ले करते हुए वो सिंपल रीजनिंग से भी लोगों को परसुएट करते थे। एग्जाम्पल के तौर पर जब एक कोई ग्रीफ स्ट्रिकन वुमेन थी जिसका जो है चाइल्ड मर गया था, तो वो बुद्धा के पास आई, उन्होंने तो फिर बुद्धा ने उनको जेंटली कन्विंस किया कि देखिए जो डेथ है वो इनएविटेबल है। उन्होंने डेथ की इनएविटेबिलिटी को जो है वैलिडेट किया, उनके सामने उनको समझाया और बताया, और ना कि ये बोला कि हम जो है आपके बेटे को वापस ले आएंगे, इसके बजाय उन्होंने रीजनिंग से उन्हें परसुएट किया। तो ये सारी जो स्टोरीज़ हैं ये सब नरेट की गई हैं जो है ऑर्डिनरी लोगों के द्वारा, और ताकि सिंपल लैंग्वेज में की गई है इसको, ताकि जो है लोग इसको समझ सकें आसानी से। बुद्धिस्ट फिलोसफी के अकॉर्डिंग जो वर्ल्ड है वो ट्रांशिएंट है, वो बदलता रहता है, कॉन्स्टेंटली चेंज होता रहता है, और इसमें कोई आत्मा नहीं है, ये सोललेस है, या मैं कहूँ ये अनंता है, इसे अनंता भी कहा जाता है, जिसका मतलब होता है सोललेस। इसमें कोई आत्मा नहीं है क्योंकि इसमें कोई परमानेंट चीज़ है ही नहीं इस वर्ल्ड में, है ना। कोई भी इटर्नल चीज़ इस वर्ल्ड में आपको नहीं मिलेगी अकॉर्डिंग टू बुद्धिस्ट फिलोसॉफी। और इस ट्रांशिएंट वर्ल्ड के अंदर जो दुख है, जो सौरो है, वो एक तरीके से ह्यूमन एग्जिस्टेंस के से मिला हुआ है। और अगर कोई भी इंसान पाथ ऑफ मॉडरेशन को फॉलो करता है और सीवियर पेनेस या मैं कहूँ तपस्या को और सेल्फ इंटेलिजेंस को अपने अंदर जो है फॉलो करता है, तो वो जो है इन सारी चीज़ों से ऊपर उठ जाएगा। ये जो सारी की सारी दुनियावी ट्रबल्स हैं उन सब से ऊपर उठ जाएगा। और यही आपका एक अर्लीस्ट फॉर्म माना गया है बुद्धिज़्म का। अगर हम बात करें गॉड के बारे में तो अर्ली बुद्धिज़्म में जो है आपका ये रिलेवेंट है, क्योंकि इसमें हमें कोई भी एविडेंस नहीं मिला है इस बारे में कि गॉड एग्जिस्ट करता है कि नहीं। तो यहाँ पे आप समझ गए होंगे पूरी जो टीचिंग्स है बुद्धा की, क्योंकि मैंने आपको जो भी बताई वर्ल्ड के बारे में, ट्रांसलेट वर्ल्ड के बारे में, यही चीज़ें जो है जो टीचिंग्स मानी जाती हैं बुद्धा की। जैसे कि आप यहाँ पे पॉइंट वाइज भी देख सकते हैं। अगर आपको यहाँ पे साफ नहीं दिख रहा है तो आप क्वालिटी बढ़ा के भी देख सकते हैं आगे पीछे करके।
तो गाइज़ यहाँ पर जो गौतम बुद्ध थे उन्होंने ये पूरा सोशल वर्ल्ड है उसको एक तरीके से एक क्रिएशन ऑफ ह्यूमन ही माना, ना कि ये कहा कि ये जो पूरा सोशल हायरार्की बनाई गई है, जो पूरा सोशल सिस्टम बनाया गया है, ये कोई डिवाइन ओरिजिन नहीं बल्कि इंसान ने खुद ही बना लिया। तो इसीलिए उन्होंने जितने भी किंग्स थे और जितने भी गहापतिस थे उन सबको कहा कि आप लोग भी इंसान हैं, बाकी लोग भी इंसान हैं, to be human and ethical यहाँ पे लिखा हुआ है मैंने, ताकि उनको बताया कि आप लोग भी इंसान हैं, सब एथिकल हैं। तो इन्होंने यहाँ पर इंडिविजुअल एजेंसी के ऊपर एफर्ट डाला और इसी एफर्ट से उन्होंने सोशल रिलेशंस को ट्रांसफॉर्म करने की भी एक एक्सपेक्टेशन लोगों में जगाई। बुद्धा ने जो है इंडिविजुअल एजेंसी पे जो है एम्फोसाइज किया और इन्होंने राइटियस एक्शंस के बारे में लोगों को बताया और ये भी कहा कि इस तरीके से आप जो है जो साइकिल ऑफ रीबर्थ है इन सबसे जो है एस्केप कर सकते हैं, इन सबसे ऊपर उठ सकते हैं और सेल्फ रियलाइजेशन को भी अटेन कर सकते हैं, जिसको हम निब्बाना भी बोलते हैं, जिसका मतलब होता है ईगो और डिज़ायर से छुटकारा पाना या इससे बाहर निकलना। निब्बाना आप कह सकते हैं जो निब्बा का मतलब आप समझ लीजिए कि जो ईगो और डिज़ायर वाला हो, और निब्बाना हो गया तो जो उससे ऊपर उठ गया हो या उस उससे आगे निकल गया हो। तो इस तरीके से जो पूरी सफरिंग है उससे हम बाहर निकल सकते हैं। ये वही लोग करेंगे जो वर्ल्ड से रिनाउंस हो जाएं, यानी जो दुनियावी चीज़ों को छोड़ दें अकॉर्डिंग टू बुद्धिस्ट फिलोसॉफी। देखिए बुद्धिस्ट ट्रेडिशन के अकॉर्डिंग जो उनके लास्ट वर्ड्स थे वो कुछ इस तरीके से थे कि be lapse unto yourself as all of you must work out your own liberation. ये गौतम बुद्ध जी के लास्ट वर्ड से बताए गए हैं, जो कि गाइज आप यहाँ पर भी देख सकते हैं। अब चलिए गाइज यहाँ पर थोड़ा सा हम जो बुद्धा के फॉलोअर्स थे उनके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। तो धीरे धीरे क्या हुआ, जब Buddhism धीरे धीरे फैलना शुरू हुआ तो एक यहाँ पर एक बॉडी बॉडी जो थी डिसिपल्स की, बुद्धा के डिसिपल्स की एक बॉडी बड़ी होने लगी और जो पूरा बॉडी था इसको नाम दिया संघ, जिसमें एक तरीके से आप कह सकते हैं ये ऑर्गेनाइजेशन बन गया था मोंक्स का, जो कि खुद ही जो टीचर्स वो है धीरे धीरे धम्मा के टीचर्स बनने लगे थे और उन्होंने इस आइडिया को फैलाने का जो काम है वो शुरू कर दिया था। ये जो मॉन्क्स थे ये एकदम सिंपल ज़िंदगी जीते थे, कुछ इसेंशियल जो चीज़ें ज़रूरी होती हैं जैसे खाना पानी जो एक जीवन चलाने के ज़रूरी होता है, सिर्फ उन्हीं चीज़ों को जो है अपनाते थे, पॉजेस करते थे। और एक तरीके से हम कह सकते हैं जैसे आर्म्स वगैरह इन्हीं सब पे जो है अपनी ज़िंदगी जो है बसर वसर करते थे। इनिशियली बात करें जो सिर्फ मैन को अलाउ था कि वो संघ में आ सकें, लेकिन बाद में क्या हुआ कि वुमेन को भी एडमिट करना शुरू किया। और बुद्धिस्ट टेक्स्ट के अकॉर्डिंग ये तभी पॉसिबल हुआ जब एक आनंदा नाम के कोई शख्स थे, उन्होंने मेडिटेशन की, जो कि बुद्धा के डियरेस्ट डिसिपल माने जाते हैं। उन्होंने बुद्धा को परसुएट किया ताकि वो वुमेन वुमेन को अलाउ करें संघ में आने के लिए। और जो बुद्धा के फॉस्टर मदर हैं महाप्रजापति गौतमी, जो कि फर्स्ट वुमेन मानी जाती हैं, जिनको भिक्खुनी के तौर पर, यानी एक तो जो मोंक मेल होते थे उन्हें भिक्खुस कहा जाता था और जो इसके अलावा जो फीमेल होती थी उन्हें भिक्खुनी कहा जाता था। ये आपको भी याद रखना है।
कई सारी जो वुमेन थी जो संघ में आई वो भी धीरे धीरे टीचर्स बनना शुरू हो गई थी और जो है उनको थेरीज कहा जाने लगा, या फिर हम कहें इसको लिटरली रिस्पेक्टेड वुमेन कहा जाने लगा, जो कि जिन्होंने भी लिबरेशन अटेन कर लिया था और इन्होंने भी जो है इस Buddhism की फ़िलासफ़ी को जो है फैलाना शुरू कर दिया। एक तरीके से वो भी इसके टीचर्स बन गई थी धम्मा की। और गाइस जो यहाँ पर बुद्धास के फॉलोअर्स थे वो अलग अलग सोशल ग्रुप से आते थे, जैसे कि किंग्स होते थे, कोई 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 वेल्दी मैन होता था, कोई कोई गहापति होता था, वेल्दी मैन यानी दौलतमंद वाला आदमी, ये सब अलग अलग लोग आते थे, यहाँ तक कि वर्कर्स, स्लेव, क्राफ्ट पीपल, ये सब भी आते थे। और ये सब के सब मिलके एक संघ में काम करते थे, जिनको इक्वल करार दिया जाता था, एक तरीके से सबको बराबर माना जाता था। और जो इनकी जो आइडेंटिटी थी, सोशल आइडेंटिटी, वो धीरे धीरे भिक्खुस और भिक्खुनीस के तौर पर बन गई, जैसे कि मैंने आपको ऊपर बताया भी है। जो इनका इंटरनल फंक्शन था पूरी तरीके से, वो एक तरीके से ट्रेडिशन अलग अलग बढ़ गया था, एक ट्रेडिशन बन गया था गढ़ का और संघ का, जिसमें संघ के अंदर ही कुछ गढ़ बन गए थे, जहाँ पर जो है सारे गढ़ मिलकर अगर कोई भी डिसीज़न लेना होता था तो उसके उसके ऊपर डिस्कशन करते थे। कोई भी कंसेंसस आता था, जो कंसेंसस आता था यानी जो आम सहमति बनती थी उसी के ऊपर फैसला किया जाता था। अगर वो भी फेल हो जाता था तब एक डिसीज़न लिया जाता था वोट के द्वारा किसी पार्टिकुलर सब्जेक्ट पर, और जिस पे जाहिर सी बात है ज़्यादा वोट आता था उसी डिसीजंस को माना जाता था। अब जो Buddhism था वो धीरे धीरे जो है बहुत रैपिडली ग्रो होने लगा, और जब खास करके गौतम बुद्ध के टाइम पे बहुत तेज़ी से ये फैलना शुरू हुआ, और उनकी डेथ के बाद भी ऐसा धीरे धीरे फिर लोगों में धीरे धीरे लोगों में फैलना शुरू हुआ, क्योंकि जो एग्जिस्टिंग रिलीजियस प्रैक्टिस थे उससे लोग डिससेटिस्फाइड होकर, और जो भी रैपिड सोशल चेंजेस आ रहे थे उससे लोग कंफ्यूज होकर भी ये सारी जो चीज़ें थी वो चेंजेस जो आ रहे थे सोशल डेवलपमेंट वो शुरू हो गए थे। तो देखिए जो इम्पोर्टेंस है जो पूरा इस Buddhism फ़िलासफ़ीज़ थे और बाकी जैना फ़िलासफ़ी से जो मिलती है वो ये है कि ये जो है किसी भी कोई भी बर्थ के ऊपर सुपीरियोरिटी क्लेम नहीं करते। ये सिर्फ और सिर्फ एक फेलो फीलिंग की या करुणा की जो भाव है वो रखने के लिए एम्फोसाइज करते हैं, और ख़ासकर उनके लिए जो यंग हैं, जो मतलब नौजवान हैं उस टाइम के, और जो भी वीकर लोग हैं, कमज़ोर लोग हैं, उनके लिए ज़्यादा ये एम्फोसाइज करते हैं। और इन्हीं सब आइडियाज़ की वजह से मैं अगर कहूँ तो जो जितने भी लोग थे वो सब बुद्धिस्ट टीचिंग्स की तरफ आए और धीरे धीरे ये फैलना शुरू हुआ। इसी तरीके से जो Buddhism का स्प्रेड है वो शुरू हो गया था गाइस। अब यहाँ पर जो है हम अगले पार्ट में जो पूरा चैप्टर कवर कर देंगे, सिर्फ सेकंड पार्ट में ही आपको पूरा चैप्टर कवर हो जाएगा, और अगले पार्ट में हम पढ़ना शुरू करेंगे स्तूपा के बारे में। और देखिए सांची स्तूपा ही नहीं था, बहुत सारे स्तूपा बने थे, तो उसके बारे में भी हम पढ़ेंगे, काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है वो भी हमारे लिए। और फिर उसके बाद हम यहाँ पर ये भी पढ़ेंगे कि किस तरीके से जो फोर सेक्रेड प्लेसेस माने जाते हैं कौन कौन से हैं वो, फिर हम स्कल्पचर्स के बारे में पढ़ेंगे जो हमें स्कल्पचर्स मिले हैं, और एक और सांची स्तूपा के अलावा अमरावती स्तूपा भी है, और भी बहुत सारे हैं जो कि हम पढ़ने वाले हैं। काफ़ी मज़ेदार होने वाला है और काफ़ी अच्छी तरीके से हम इसको पढ़ेंगे और जो चैप्टर्स है वो आपका आसानी से कवर हो जाएगा। एकदम सिंपलर फॉर्म में, सिंपल लैंग्वेज में आपको समझा रहा हूँ। मुझे उम्मीद है ये पूरा जो आपका कॉन्सेप्ट है अभी तक का क्लियर हो गया होगा बुद्धिज़्म फिलोसफी को लेकर, और आपको शुरुआत से लेकर अभी तक का जो पूरा चैप्टर है वो समझ में आ गया होगा और आपने जो भी नोट्स हैं वो वगैरह जो है नोट डाउन भी कर लिया होगा। मिलते हैं आपसे पार्ट सेकंड में, बने रहिए हमारे चैनल पर। सारी के सारी अपडेट्स पाने के लिए, स्टडी मटेरियल पाने के लिए अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में पार्ट सेकंड में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।